SSTP CLASSES में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप बारहवीं इतिहास चैप्टर ग्यारहविद्रोही और राज का प्रश्न उत्तर पढ़ रहे हैं। आज मैंने आठवां प्रश्न लिया, 1857 के विद्रोह के बारे में चित्रों से क्या पता चलता है, इतिहासकार अथवा अंग्रेजी इतिहासकार इन चित्रों का किस तरह से विश्लेषण करते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। द रिलीफ ऑफ लखनऊ चित्र के जो बनाए जॉन्स बार्कर ने अठारह सौ उनसठ में, in memoriam Joseph Noel Paton ने बंगाल टाइगर से ब्रिटिश शेर का प्रतिशोध पंच ने अठारह सौ सत्तावन में बनाए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में चित्रों से बहुत कुछ पता चलता है। ब्रिटिश इतिहासकारों ने इन चित्रों का विश्लेषण इस प्रकार किया है। ये यहाँ जो है चित्रों के बारे में चर्चा करेंगे। पहला जो है रिलीफ ऑफ लखनऊ के चित्र के बारे में है। आप जो है यहाँ फिगर में देख सकते हैं रिलीफ ऑफ लखनऊ का। अंग्रेजों द्वारा निर्मित कुछ चित्रों में अंग्रेजों को बचाने और विद्रोहियों को कुचलने वाले अंग्रेजी नायकों का गुणगान किया गया है। अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ उनसठ में थॉमस जॉन्स बार्कर द्वारा बनाया गया चित्र रिलीफ ऑफ लखनऊ इस श्रेणी का उदाहरण है। जब विद्रोही सेना में लखनऊ पर घेरा डाल दिया तो लखनऊ के कमिश्नर हेनरी लॉरेंस ने ईसाइयों को एकत्रित किया और अति सुरक्षित रेजिडेंसी में शरण ली। बाद में कॉलिन कैंपबेल ने एक बड़ी सेना को लेकर रक्षक सेना को छुड़ाया। दूसरा पॉइंट है बार्कर की पेंटिंग। एक अन्य पेंटिंग बार्कर की है जिसमें कैंपबेल के आगमन को आनंद मनाते हुए दिखाया गया है। कैनवस के मध्य में कैंपबेल, ऑट्रम और हैवलॉक है। चित्र के अगले भाग में पड़े सब और घायल इस घेराबंदी के दौरान हुई लड़ाई की गवाही देते हैं, जबकि मध्यम भाग घोड़ों की विजयी तस्वीरें हैं। इससे पता चलता है अब ब्रिटिश सत्ता और नियंत्रण बहाल हो चुके हैं। इस प्रकार के चित्रों से अंग्रेजी जनता में अपनी सरकार के प्रति भरोसा पैदा होता था। अगला पॉइंट है in memoriam. Joseph Noel Paton ने सैनिक विद्रोह के दो साल बाद इन मेमोरियम बनाई। इस चित्र में अंग्रेज औरतें और बच्चे एक घेरे में एक दूसरे से लिपटे दिखाई देते हैं। वे लाचार और मासूम दिख रहे हैं, मानो कि एक भयानक घड़ी की आशंका में है। अगला पॉइंट है औरतों की वीरता। कुछ अन्य रेखा चित्रों और पेंटिंग्स में हमें और औरतों और अलग तेवर में दिखाई देती है। इनमें वे विद्रोह के हमले से अपना बचाव करती हुई नजर आती है। कानपुर में सिपाहियों से अपनी रक्षा करती हुई मिस व्हीलर इसका उदाहरण है, जिसके हाथ में पिस्तौल है और विद्रोहियों को बंदूक से गोली मार रही है। आप फिगर में देख सकते हैं कि मिस व्हीलर जो है बंदूक से गोली चला रही है विद्रोहियों पे। ठीक इसी प्रकार जस्टिस, जस्टिस का हिंदी न्याय की तस्वीर है। उन्हें वीरता की मूर्ति के रूप में दर्शाया गया है। न्याय की एक रूपता, एक रूपात्मक स्त्री छवि को दिखाया गया है, जिसके एक हाथ में तलवार और दूसरे हाथ में ढाल है। उसकी मुद्रा आक्रामक है। उसके चेहरे पे भयानक गुस्सा और बदला लेने की तरफ दिखाई देती है। वह सिपाहियों को अपने पैरों तले कुचल रही है, जबकि भारतीय औरतों और बच्चों की भीड़ भय से कांप रही है। आप फिगर में देख सकते हैं, ये वही तस्वीर है। एक हाथ में तलवार है तो दूसरे हाथ में कृपाल है। अब जो है अगला पॉइंट है execution of mutineers at Peshawar, blowing from the guns. यहाँ मृत्युदंड का दृश्य एक नाटक के रंगमंच जैसा दिखाई देता है। निर्मम सत्ता का नाट्य मंचन। पूरे दृश्य पर वर्दियों में सजे घुड़सवार और सैनिक सिपाही हावी दिखाई देते हैं। उन्हें अपने साथी सिपाहियों की मृत्यु का दृश्य देखना है और विद्रोह के भयानक परिणामों को महसूस करना है। नीचे फिगर में मैं दिखाऊंगा कि किस प्रकार जो है यहाँ दिखाया गया है। आप ये वही तस्वीर है। यहाँ एक साथ जो है पंक्ति में खड़े किए जाते थे और गोलियों से बमों से उड़ा दिया जाता था। अगला पॉइंट है बच्चों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक राष्ट्रवादी के रूप में चित्रित किया गया है। इस संग्राम में कला और साहित्य को बनाए रखा गया है। कलाओं में झांसी की रानी को घोड़े पर सवार, एक हाथ में तलवार और दूसरे में घोड़े की रास्ता में दिखाया गया है। ये भारतीय इतिहास के नज़रिए से है। वह साम्राज्यवादियों का सामना करने के लिए रणभूमि की ओर जा रही है। आप फिगर में देख सकते हैं, झांसी की रानी फिल्म भी बनी है। अब अगला पॉइंट है शेर का चित्र। चित्र में बंगाल टाइगर से ब्रिटिश शेर का प्रतिशोध दिखाया गया है। यह पंच द्वारा अठारह सौ सत्तावन में चित्र बनाया गया था। आप फिगर में देख सकते हैं। इस प्रकार ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में हमें ज़रूर बतावें बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।